हमारे साथ जुड़े रहने के लिए Info Tube यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए।
इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं instagram par profile photo kaise lagaye, instagram par dp kaise lagate hain. दोस्तों अगर आप भी अपना instagram का डीपी लगाना चाहते हैं और अगर आपको नहीं पता है instagram par dp kaise लगाया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों instagram par dp या फिर प्रोफाइल photo लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपना instagram par dp लगा सकते हैं। instagram par profile photo या फिर डीपी लगाने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे instagram को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे जैसे आप instagram को ओपन कर लेते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद सबसे लास्ट में जो आपको प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़िलहाल हमारे जो है प्रोफाइल में कोई भी फ़ोटो नहीं लगा हुआ है, कोई भी डीपी नहीं लगा हुआ है। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं लगाने के लिए तो यहाँ पे जो है हमारा स्टोरी खुल रहा है, यहाँ पे हमारा डीपी नहीं खुल रहा है। तो इसको लगाने के लिए आपको सिंपली जो है आपको एक छोटा सा काम करना है। यहाँ पे एडिट प्रोफाइल का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे एडिट प्रोफाइल पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं कुछ इस प्रकार से काफ़ी सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे सिंपली करना क्या है आपको, ऊपर के साइड में आप देख सकते हैं एडिट पिक्चर और अवतार, इसका जो ऑप्शन है ना इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला है न्यू प्रोफाइल पिक्चर और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है इंपोर्ट फ्रॉम फेसबुक। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गैलरी से कोई भी फोटो लगा सकते हैं और यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना फेसबुक से कोई भी फोटो लगा सकते हैं। सिंपली हम पहला वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपका गैलरी यहाँ पे खुल जाएगा। तो यहाँ पे सब का सब फोटो आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको ऊपर के साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना है। जो भी फाइल फोल्डर के अंदर आपका जो है फ़ोटो है उस पर आपको क्लिक करना है। हम यहाँ पे कैमरा पे आ जाते हैं और यहाँ पे कैमरा से खींचा हुआ फ़ोटो हमारे पास एक ही है, यही वाला है। तो यहाँ पे आ रहा है। अब मुझे इसको लगाना है अपने डीपी में। सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आने के बाद अगर आपका फ़ोटो थोड़ा जो है ब्लैक एंड वाइट है, थोड़ा धुंधला है, थोड़ा अच्छा नहीं है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपना कलर को भी थोड़ा बढ़ा सकते हैं और यहाँ पे क्वालिटी थोड़ा इंक्रीज़ करके आप अपना डीपी में लगा सकते हैं। इस प्रकार से फिल्टर लगता है। उसके बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन जो आपको ऊपर के साइड में देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पे थोड़ा सा समय लेगा और यहाँ पे जो है थोड़ी देर के बाद ये लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएगा और आपका यहाँ पे डीपी लग जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पहले कोई भी डीपी नहीं लगा हुआ था, लेकिन अभी मैंने जो है डीपी लगा लिया तो यहाँ पे हमारा फोटो लग गया। अगर पहले से आपको कोई फोटो लगा हुआ है तो इसी प्रकार से आप इसको चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके दूसरा कोई भी फोटो आप यहाँ पर से अपने डीपी में लगा सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।